नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में आज हम आपको देने जा रहे हैं। अगर BPSC TRE 2.0 की तैयारी करने में आप लगे हुए हैं, देख सकते हैं कि दूसरे चरण की भर्ती परीक्षा में प्रश्न अभ्यर्थी फ्रेंडली होंगे। शिक्षक भर्ती 3 नवंबर से आवेदन और 7 दिसंबर से परीक्षा होगी। BPSC शिक्षा विभाग के बीच बनी सहमति, जानिए वो सब कुछ जो आपके लिए जानना जरूरी है। प्रश्न के स्तर में बदलाव की इसलिए पड़ी जरूरत। उनचालीस से भी कम अंक वाले हुए चयनित, ऐसी नौबत ना आए इसलिए बदला पैटर्न। शक्ति 20 अभ्यर्थियों पर 5 साल का प्रतिबंध, इसका भी अपडेट देंगे। तो उससे पहले एक चीज़ और बता दें, अगर आप BPSC की तैयारी कर रहे हैं और आपके पास बेस्ट बुक नहीं है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सीसीएस यानी कि चासू प्रकाशन का बेस्ट बुक हम आपको यहाँ पे देने जा रहे हैं। देख सकते हैं बिहार शिक्षक बहाली माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय अध्यापक के लिए बेस्ट बुक आपको मिलेगा। 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं और छठी से 8वीं तक के लिए आपको ये पूरा आपको NCERT पे आधारित होगा। इसका अगर बुक आप लेना चाहते हैं तो लिंक इसे इसका DRISCRIPTION बॉक्स में नीचे डाला हुआ है, वहां से आप इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए इस न्यूज़ को अब विस्तार से देखते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा। और यूट्यूब से भी पहले अपडेट पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है नीचे दिया हुआ है, वो आप ज्वाइन कर लीजिए। BPSC से प्रथम चरण में 1,70,000 शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा में पूछे गए प्रश्न की तुलना में दूसरे चरण में होने वाली 1,10,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा के प्रश्न अभ्यर्थी फ्रेंडली होंगे। प्रथम चरण में 24 से 26 अक्टूबर तक ली गई परीक्षा में अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया था कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए इसी स्तर के प्रश्न होंगे, होने चाहिए थे। BPSC और विभाग के अधिकारियों के बीच हुई बैठक में भी शिक्षा विभाग की ओर से इस बात पर आपत्ति की गई थी कि प्रश्न काफ़ी कठिन पूछे गए, इसलिए आगामी शिक्षक भर्ती परीक्षा के प्रश्न सेट करने वालों को भी कहा गया है कि बहुत अधिक कठिन प्रश्न सेट नहीं करें। हल्का प्रश्न सेट करने की जरूरत इसलिए भी पड़ रही है कि पिछली परीक्षा में कठिन प्रश्न का कारण बहुत कम अभ्यर्थी चयनित हो पा रहे थे। बाद में शिक्षा और सामान्य प्रशासन विभाग से राय लेकर BPSC ने उत्तीर्णता के लिए कट ऑफ को कम कर दिया था। दूसरे चरण में शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए BPSC 3 नवंबर से 14 नवंबर तक आवेदन लेगा। आवेदन के एक माह के अंदर ही 7 दिसंबर से 12 दिसंबर तक परीक्षा आयोजित करने की संभावित तिथि भी तय हो चुकी है। यहाँ देख सकते हैं इसको लेकर कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का नंबर भी जारी कर दिया गया है।
अब यहाँ पे देखिए कि प्रश्नों के उत्तर में बदलाव की इसलिए पड़ी जरूरत क्यों पड़ी, तो यहाँ देख सकते हैं कि प्रथम चरण में 24 से 26 अक्टूबर तक BPSC द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा के प्रश्न कठिन होने के कारण काफ़ी आलोचना हुई थी। अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया था कि शिक्षक भर्ती परीक्षा में गजेटेड ऑफिसर परीक्षा के स्तर के प्रश्न पूछे गए। दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा में करीब 10 लाख आवेदन आने की संभावना है। वहीं आप देख सकते हैं भास्कर एनालिसिस, उनचालीस से भी कम अंक वाले हुए चयनित, ऐसी नौबत न आए इसलिए बदला पैटर्न। जी हाँ, पहला है कि पिछली बार का टफ काफ़ी गिरा था, यानी कि कक्षा 11 से 12 में हिंदी, भौतिक, पॉली साइंस, पॉलिटिकल साइंस, बॉटनी और मैथिली में आरक्षित कोटि का कट ऑफ उनचालीस रहा। उत्तीर्णता के लिए न्यूनतम अर्हता चालीस प्रतिशत यानी कि अड़तालीस अंक है, इसलिए अन्य कोटि में उनचालीस अंक से भी कम अंकों वालों को चयनित पड़ा, इसलिए आरक्षित के लिए कट ऑफ कम किया गया है। दूसरा है कि कठिन सवाल पूछे थे, इस कारण अंकों में छूट देनी पड़ी। कठिन प्रश्न के कारण कम अंक वाले कम अंक मिले। न्यूनतम अर्हता में छूट नहीं देते तो आधे से अधिक सीटें खाली रह जाती। BPSC ने शिक्षा विभाग के साथ बैठक कर तय किया कि न्यूनतम अर्हता में छूट दी जाए ताकि ज़्यादा अभ्यर्थी पास हों। तीसरा है कि प्रथम भर्ती परीक्षा से अलग यह भी, यानी कि एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा से कक्षा छः से आठ तक की वैकेंसी नहीं थी। दूसरे चरण की भर्ती परीक्षा में कक्षा छः से आठ तक के लिए इकतीस हज़ार नौ सौ बिरासी शिक्षकों की वैकेंसी रहेगी। कक्षा छः से आठ तक का स्नातक स्तरीय शिक्षक होंगे और स्नातक के साथ बीए डिग्री वालों को भी मौका मिलेगा। वहीं चुनाव आचार संहिता लागू न हो इसलिए दूसरे चरण की घोषणा हो गई है। अप्रैल मई 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। माना जा रहा है कि जल्द ही चुनाव आचार संहिता लागू होगी, इसलिए पहले चरण की भर्ती प्रक्रिया पूरी होने से पहले ही दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयार की घोषणा कर दी गई है। यहाँ पे देख सकते हैं शक्ति भी कि 20 अभ्यर्थियों में 5 साल का प्रतिबंध लग गया है। जी हाँ, ये खबर पटना से आ रही है। 24 से 26 अगस्त को शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हुए 20 अभ्यर्थियों को गड़बड़ी के कारण अगले 5 साल तक यानी 26 अगस्त 2023 तक आगामी परीक्षा में शामिल होने पर प्रतिबंध लगा दी गई है। BPSC ने सोमवार को इस संबंध में सूचना जारी की। आयोग ने कहा कि कुछ आधार कार्ड सत्यापन में फेल हुए तो कुछ डिप्रेशन मैच नहीं हुए, इम्प्रेशन मैच नहीं हुए। कई अभ्यर्थी बायोमेट्रिक जांच में मिसमैच हुए और कुछ ने अपनी जगह दूसरों की परीक्षा में बैठाया था। तो उस बीस अभ्यर्थियों का लिस्ट जारी किया गया है, उन पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, इस तरह का और भी कुछ अपडेट आता है तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।